Paris Olympic 2024 अभी चल रहा है और इसमें भारत को पहला Silver Medal मिल गया है। नीरज चोपड़ा ने अपने javelin throw में कमाल करते हुए भारत के झोली में Silver Medal डाल दिया है। ये मेडल पेरिस ओलंपिक 2024 के तेरहवें दिन मिला है। इस ओलंपिक में सभी फैंस को उम्मीद थी कि टोक्यो की तरह javelin throw के फाइनल में हिस्सा ले रहे नीरज चोपड़ा गोल्ड मेडल जिताने में कामयाब होंगे, लेकिन वो भारत के लिए सिल्वर मेडल लाने में ही सफल हो पाए। नीरज के सिल्वर मेडल जीतने के बाद पूरे देश में खुशी का माहौल है और नीरज की इस उपलब्धि से उनके घर में भी बेहद खुशी है। नीरज की कमाल की उपलब्धि के बाद उनकी मां काफ़ी खुश नजर आई और उन्होंने इस कामयाबी को गोल्ड जैसा ही करार दिया। पेरिस ओलंपिक में Pakistan के Arshad Nadeem ने रिकॉर्ड बानवे दशमलव नौ सात मीटर भाला फेंककर इतिहास रचते हुए गोल्ड मेडल अपने नाम किया, जबकि दूसरे नंबर पर रहने वाले नीरज चोपड़ा ने उन्यासी दशमलव चार पाँच मीटर भाला फेंका। नीरज की इस सफलता के बाद एएनआई ने उनकी मां से बात की। नीरज की मां उनकी इस सफलता के बाद बेहद खुश नजर आई और उन्होंने कहा कि नीरज की इस उपलब्धि से हम बहुत खुश हैं और हमें सिल्वर भी गोल्ड जैसा ही लग रहा है, बल्कि जिसने गोल्ड जीता है वो भी हमारा ही लड़का है, क्योंकि सब वहां मेहनत करके पहुंचे हैं। नीरज की मां ने कहा कि खिलाड़ी का दिन होता है और नीरज गोल्ड से चूक गए, लेकिन हम सभी बहुत खुश हैं। वहीं उन्होंने कहा कि उसके आने के बाद हम उनके पसंद का खाना बनाएंगे। तो वहीं नीरज चोपड़ा के पिता सतीश कुमार ने कहा कि हम प्रेशर नहीं डाल सकते, आज पाकिस्तानी एथलीट Arshad Nadeem का दिन था, अरशद गोल्ड जीत गए। उन्होंने कहा कि हम दूसरे ओलंपिक में जैवलिन में मेडल जीत पाए, ये बहुत खुशी की बात है। हम दूसरे देशों को फाइट दे रहे हैं। नीरज की इस उपलब्धि को उनके घर Panipat में खूब सेलिब्रेट किया और लड्डू भी बांटे गए। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि नीरज के गांव के लोगों के चेहरे पर किस कदर खुशी है। भारत की तरफ से ओलंपिक में नीरज चोपड़ा तीसरे एथलीट बन गए हैं जिन्होंने व्यक्तिगत इवेंट में दो मेडल जीतने में कामयाबी हासिल की है। आपको बता दें कि 26 साल के नीरज चोपड़ा का दूसरा थ्रो ही उनका एकमात्र वैध थ्रो रहा, जिसमें उन्होंने नवासी दशमलव चार पाँच मीटर भाला फेंका, जो इस सत्र का उनका सर्वश्रेष्ठ थ्रो था। इसके अलावा उनके पांचों प्रयास असफल रहे। इससे पहले उन्होंने tokyo olympics में सतासी दशमलव पाँच आठ मीटर के थ्रो के साथ गोल्ड मेडल जीता था। तो वहीं अब इस बार पेरिस ओलंपिक में नीरज चोपड़ा ने सिल्वर मेडल जीता है और इसी के साथ पूरा देश खुश है। वहीं इस मुकाबले में Pakistan के एथलीट Arshad Nadeem ने नया ओलंपिक रिकॉर्ड बनाते हुए दूसरा थ्रो ही बानवे दशमलव नौ सात मीटर का लगाया है। उन्होंने छठा और आखिरी थ्रो इक्यानवे दशमलव सात नौ मीटर का लगाया था। Pakistan का उन्नीस सौ बानवे बार्सिलोना ओलंपिक के बाद ये पहला ओलंपिक पदक है। इससे पहले 10 मुकाबलों में नीरज चोपड़ा ने हमेशा Arshad Nadeem को हराया था और अब Arshad Nadeem से नीरज चोपड़ा ने हार को स्वीकार किया है और सिल्वर मेडल जीतकर ही संतोष किया है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए बने रहिए AajTak Bharat के साथ।